डियर इस्टूएंट्स, वेलकम टू मैं यूटूब चैनल आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा स्टील ड्राइंग में ग्रिलेज बेस की ड्राइंग तो ग्रिलेज बेस होता है क्या है मैं थोड़ा से सबसे फ़ले आपको इसके बारे में बता दूँ जब किसी कॉलम पर हैवी लोड आता है बहुत ज्यादे लोड आता है तो उसके लिए जो आधहार होता है बेस का उसको हम लोग ग्रिलेज बेस बोलते हैं और उसके लिए जो बेस बनाया जाता है वो ग्रिलेज बेस होता है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ये किस type का होता है यह आपको दिख रहा है ये ये जो हमारा column है इस column के लिए नीचे दिखाए दे रहा है ये आपकी beam है girder beam है और इसके उपर एक और tier चड़ाया गया है girder beam की और ठीक इसके उपर क्या किया गया है कालम को रिवेट से या बोल्ट से कस दिया गया है तो इसको हम लोग बोलते हैं ग्रिलेज बेस ये हमारे स्लैब बेस और गजट बेस से काफी अच्छी होती है लोड बीरिंग कैप सिटी के मामले में सबसे नीचे कंक्रीट का ब्लाक है और उसके उपर एक टियर है एक लेयर है कि सिज की ये गर्डर बीम की और उसके उपर फिर एक गर्डर बीम की लेयर और उसके उपर हमारा कालम सेट किया गया है जो आसानी से कितने भी हैवी लोड को क्या कर देता है कैसे ये जो हमारा कालम है ये लोड को बीर करती है इस लोड को बीर करती है बीम और फिर उसके नीचे वाली बीम इस लोड को ट्रांसफर करती है इसके नीचे वाली बीम पे और उसके बाद ये लोड ये ट्रांसफर होता है हमारे कंक्रीट पे और इस प्रकार से ये आसानी से सहन कर लेती है जो हमारी ग्रिलेज बेस किसी भी प्रकार के लोड को तो आए इसकी ड्राइंग मैं आपको बताता हूं और इसके ड्राइंग के लिए क्वेशन आपके स्कीन पर सो हो रहा है जिसमें जो फाउंडेशन है वह 1000 mm x 1000 mm x 200 mm का दिया है बेस प्लेट आपका 600 mm x 400 mm x 32 mm जिसकी थिकनेस है बेस प्लेट की यह बेस प्लेट की लंबाई यह चोडाई और यह 32 mm मोटाई है कालम दिया है कालम की जो चोडाई है यह दिया है आपका 300 mm यह विट्थ और यह डेफ्थ दिया है आपका कालम का 400 mm थीकनेस दिया है फ्लेंज की कालम की 20 mm और वेव की थीकनेस 10 mm दिया है गर्डर जो है गर्डर बीम अभी मैंने आपको दिखाया था ये होती है गर्डर बीम ये जो आपको दिखाई दे रही है ये girder beam आपको दिया है इसकी जो चोड़ाई है width 100 और जो depth है वो दिया है 200 और girder beam की जो थिकने से flange की वो 10 mm और जो wave की थिकने से वो भी 10 mm दिया है उसके बाद flange angle आपका 100 into 100 into 12 यानि की long leg, side leg और उनकी थिकने से दिया है scale हम 1 ratio 10 का ले लेंगे और drawing को बनाना है start कर देंगे तो आईए drawing को बनाते हैं तो students वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और यदि वीडियो पसंद आए तब वीडियो को लाइक करिए channel को subscribe करें यदि channel पर नए हो तो bell icon को paste कर दें जिससे आपको आने वाले किसी नए वीडियो का notification राप्त होता रहे और अगर किसी प्रकार के कोई समस्या हो तो comment करके ज़रूर बताए मैं उसका पुरा समधान करने की कोशिश करूंगा तो आई यह चलते हैं बिना देर किये हुए हम लोग वीडियो में drawing को सीखते हैं तो सबसे पहले जो foundation है इसकी लंबाई दिया है आपका 1000 x 1000 x 200 तो हम इसको जब बनाएंगे तो 1000 हम खीचेंगे तो 1000 को scale पर change करेंगे 10 का scale है तो यह आपका 10 का scale है तो 1000 mm divided by 10 will be equal to 100 mm 100 mm यानि की 10 cm तो यह यहाँ पर हम लोग क्या कर लेंगे 10 cm की एक line draw कर लेंगे तो आई ड्रा कर लेते हैं 10 cm यह आपको दिख रहा है हमने 10 cm यहाँ पर सारी खीच दिया है उसके बाद उसकी ठीकनेस दिया है foundation की ठीकनेस कितना दिया है 200 mm 200 mm को scale पर जब change करेंगे तो 200 divided by 10 यह 20 mm आ गया यानि की 2 cm के बराबर तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे यहाँ से खीच लेंगे यह हमारा इस प्रकार से 2 cm यह हो जाएगा और यह हमारा foundation की जो concrete block है यह है इस प्रकार से इसको यहाँ पर मिला देंगे इसके बाद इसके उपर आपको दिख रहा है इसमें यह बीम आपको दिखाई दे रही है यह जो girder beam है यह आपको दिखाई दे रही है तो इनको हम लोग बना लेंगे यह girder beam को बना लेंगे तो इसमें हम लोग 5 girder beam लगाएंगे कितनी 5 यह 1000 था तो इसमें 5 girder beam हम लोग लगाएंगे girder beam की जो थिकनेस है बो आपका यहाँ पे दिया है यह depth कह लिया जाए तो depth दिया है 200 mm तो आईए इसमें हम लोग 5 आप अपने हिसाब से कितने भी लगा सकते तो इसमें 5 जो girder beam है उनको लगा लेंगे तो यहाँ से क्या करेंगे यहाँ से 1 cm जगा छोड़ के और यहाँ पे क्या करेंगे इसको बनाएंगे तो कैसे बनाएंगे जो हमारी girder beam है उसकी depth दिया है 200 यानि कि 200 ऊपर जाएंगे 200 को scale पर change करेंगे तो 2 cm के बराबर आएगा ठीकनेस जो flange की दिया है वो 10 mm और wave की ठीकनेस भी 10 mm दिया है तो इसको खींच लेंगे wave की ठीकनेस हमारी कितनी होगी 10 mm 10 mm को scale पर change करेंगे तो 1 mm के बराबर आएगा तो यह 1 mm के बराबर हम इसको क्या कर लेंगे wave को खींच लेंगे यह इस प्रकार से यह इस प्रकार से खींच लेंगे और उसके बाद जो girder है उसकी चड़ाई दिया है 100 mm 100 mm को scale पर change करेंगे तो 1 cm आएगा तो यहां से 1 cm का आधा इस साइड में खींच लेंगे और 1 cm का आधा इस साइड में खींच लेंगे और इसको इस प्रकार से क्या कर देंगे मिला देंगे ठीक इसी प्रकार दूसरे साइड में भी हम लोग इस प्रकार से इसको खींच लेंगे और इसको इस प्रकार से मिला लेंगे हमने क्या किया हमने सबसे पहले यहां से एक सेंटीमिटर जगा छोड़ दी और एक सेंटीमिटर छोड़ने के बाद ठीक वहीं से यह हमने पूरी डेफ्ट खींच लिया यहां से लेके और यहां तक कितना 200 mm इसकेल पर सेंटीमिटर के बराबर आया यहां से लेके और यहां तक पूरी गहर आई उसके बाद यहां से लेके यहां तक जो चोड़ाई है यह 100 mm यानि की सकेल पर एक सेंटीमिटर आया यहां से लेके यहां तक कितना आया 1 cm इसकी चोड़ाई को खीछ लिए फ्लेंज की मोटाई दिया है girder की 100 तो 10 evento 10 mm यानि की 1 mm के बरावर इसकी मोटाई है और 1 mm के बरावर इसकी भी मोटाई है उसके बद क्या करेंगे अब यहाँ से फिर क्या करेंगे यहाँ से 2 cm जगा छोड़ देंगे अपने तरीके से चाहें जैसे चाहें इसमें बराबर बराबर डिस्टिम्स पे पांस गर्डर लगा सकते हैं तो आप लगा देंगे आईए मैं लगा देता हूं यह इस प्रकार से हमने इसमें पांस गर्डर बीम लगा लिया जो आपको दिखाई दे रही थी अब क्या करेंगे अब इसके ऊपर दूसरे टाइप से जो यह वाली गर्डर बीम आपको दिखाई दे रही है यह इसमें यह आपको सिर्फ लंबाई में ही दिखाई दे रही है तो इसको बना लेंगे हमने सबसे पहले इनको बना लिया जो यह एक एक करके दिखाई दे रही यह दिखा रही jest यह एक, दो, तीन, चेर, ऐसे, धUIर सारे दिखाई देने हैं लेकिन मैंने सिर्व पांच बनाया है इसमें फ्लेंज की चड़ाई भी दिखाई दे रहे थी अब दूसरे वाले इसके उपर जो लगाई गए है उसमें आपको दिखाई दे रहा है कि उसमें इसकी पूरी लंबाई दिखाई दे रही है पूरी concrete black तक तो उसको हम लोग बना लेंगे तो आईए बना लेते हैं पूरे concrete black तक या फिर ये कह सकते हैं कि यहीं तक बनाएंगे इसके उपर तक हम लोग इसको बनाएंगे तो आईए बना लेते हैं और ठीक इसी के ऊपर यह रहेंगी, तो यह इस प्रकार से हम लोग क्या कर लेंगे? इनको खींच लेंगे, अब आप देख रहे हैं इसमें कि इनकी depth, जो फ्लेंज की depth है या थिकने से वो दिखाई दे रहें, फ्लेंज की मॉटाई दिखाई दे रहें, तो फ्लेंज की मॉट मूटाई दस सेंटीमेटर्य तो कितना आएगा एक सेंटीमेटर यह सिर्स्राइब यह क्या कर लेंगे यह हमने खिल लिया उसके बाद क्या करेंगे इसके उपर प्लेड लगाएंगे दू तो तो यह आपको दिखाई दे रहा है हम इस साइड से हम इसको इस साइड से देखके बनाएंगे चोकि इस साइड से देखके बनाएंगे तो हमें बोल्ट नहीं दिखाई देंगे यह जो रिवेट है वो दिखाई नहीं देंगे तो इसलिए हम लोग क्या करेंगे इस साइड को बनाएंगे तो यह हमारा main front है तो यह यहां से लेके यहां तक 600 mm होगा और यहां से लेके यहां तक 400 तो हम 400 वाले को बनाएंगे यहां से लेके यहां तक हमें 400 दिखाई देगा इस साइड से जब देखेंगे तो जब इसको इस साइड से देखेंगे तो यह हमें कितना दिखाई देगा इस साइड से हमें यह 400 दिखाई देगा तो इस 400 को हम लोग क्या कर लेंगे खींच लेंगे, यानि कि चोड़ाई को खींच लेंगे, यह base plate की लंबाई 400 चोड़ाई और 32 मुटाई है तो 32 मुटाई खींचना है और 400 चोड़ाई खींचना है, तो कैसे खींचेंगे इसका बिल्कुल center point ले लेंगे यह जो 9 point something आ रहा है इसका center point ले लेंगे 9 point 5 है, तो इसका center जो आ जाएगा 4 point 7 ऐसे कुछ आ जाएगा 4 point, जो भी इसका center है आप ले लेंगे अपने हिसाब से, मैं भी अपने हिसाब से ले लेता हूँ 4 point something इतना आ जाएगा और यहाँ से क्या करेंगे यहाँ से 400 mm जो यह हमारा base plate की चोड़ाई है इसको खीच लेंगे, 400 का मतलब 200 इस side में point कर लेंगे और यहाँ से 200 इस side में हम लोग क्या कर लेंगे, point कर लेंगे और 32 mm को scale पर change कर नहीं तो 3.2 आ जाएगा इसको लगबख 4 mm के वराबर क्या कर लेंगे हीच लेंगे इस प्रकार से हमने क्या किया लगबख 4 mm के वराबर इसको इस तरीके से हमने खीच लिया अब क्या करेंगे इसके बाद इसके उपर column लगाएंगे, तो हम देख रहे हैं कि यहाँ से जब column को देख रहे हैं इस side से आपको दिख रहा होगा यहाँ से जब column को दिख रहे हैं तो column की flange की चोड़ाई दिखाई दे रहे तो column के flange की चोड़ाई जो है उसको हम लोग हीच लेंगे तो column के flange की चोड़ाई आपके कितनी है यहाँ पे flange की चोड़ाई 300 है 300 को scale पर जब change करेंगे तो 3 cm के बराबर आएगा तो इसी जो mid point था इसी mid point से 1.5 cm इस side में और 1.5 cm दूसरे side में ये और इसको हम लोग क्या कर लेंगे हींच लेंगे इस प्रकार से जिस side से हम लोग देख रहे हैं उस side से जो flange है उसकी केवल चोड़ाई दिखाई देगी या column की चोड़ाई दिखाई देगी उसको खींच लेंगे flange की thickness नहीं दिखाई देगी इसलिए उसको हम लोग नहीं खींचेंगे यह इस तरीके से इसको क्या कर देंगे यहाँ पर continuous कर देंगे उसके बाद इसके बीचों बीच यह आपको दिखाई दे रहा है कि जो इसमें यह आपको दिखाई रहा है इसमें इसकी जो wave की thickness है यह हम दिखाई तो नहीं देगी लेकिन इसको बना देंगे dotted ताकि लगे कि यह है इसमें जो flange की मोटाई है वो है तो उसको बना देंगे flange की मोटाई आपकी कितना दिया है कालम की वो 10 mm दिया है तो ठीक इसके बीचों बीच हम लोग क्या कर देंगे 10 mm यानि कि 1 mm के बराबर scale पर कितना आ जाएगा यह 1 mm के बराबर आ जाएगा इस तरीके से क्या कर देंगे dotted इसको दिखा देंगे हम लोग जानते हैं कि dotted दिखा देते हैं जो चीज़े हमें दिखाई नहीं देती है उसको तो यहाँ पर हम लोग क्या कर देंगे इसको dotted दिखा देंगे इस तरीके से कुछ हम लोग इसको क्या करेंगे दिखा देंगे यहां तक आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी और अबर किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो आप कमेंट करके जरूर पूछ सकते हैं मैं उसको बताऊंगा उसके बाद क्या करेंगे उसके बाद यहां पर दो-दो रिवेट्स लगा देंगे यहाँ पे beam को जोडने के लिए दो-दो rivets लगा देंगे, तो आईए लगा देते हैं, यहाँ पे इस प्रकार से, आप भी लगा देंगे, ने संकोच, यहाँ पे कुछ सोचने समझने की जरूत नहीं है, बस क्या करेंगे यहाँ पे लगा देंगे, ताकि यह जो हमारी वर्डर beam है, एक दूसरे से क्या है, जूड़ी हुई है, इसको दिखाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे लगा देते हैं, यह इस प्रकार से, यह, यहाँ तक आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं हुए होगी, उसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद इसमें भी हम लोग, इसमें भी इस प्रकार से लगा देते हैं, यह, यह इस प्रकार से लगा देंगे, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें, और वीडियो को जितना से जितना हो सके शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे आने वाले किसी भी नए वीडियो का नोटिपिकेशन आपको प्राप्त होता रहे, और इस प्रकार से हम लोगों का जो लगभग फ्रांट है वो कंप्लीट हुआ, इसमें क्या कर देंगे, इसमें कंक्रीट को हम लोग दिखा देंगे, इसमें क्या करेंगे, इसमें हम लोग ये, जो हमारी कंक्रीट है इसको दिखा देंगे, यह इस प्रकार से यह हमारा concrete block है और इस प्रकार से जो हम लोगों का यह front elevation है यह complete हुआ तो आईए अब इसमें dimensioning कर लेते हैं इस लेफ time कर इस बंद मैं झाल्गा कर दा है झाल झाल इस प्रकार से जो यह आपका sectional elevation है यह complete हुआ आईए मैं एक बार फिर से आपको बता देता हूँ सबसे पहले हमने क्या किया यहां से लेकर यहां तक 1000 mm कितने का concrete block खीश लिया यह कितने का है 1000 mm का concrete block है इसके उपर हमने 200 mm गहराई के जो lower tier girder beam है यह 5 लगा दिये कितने की 200 mm depth वाली यह यहां से लेकर यहां तक यह कितनी है चोड़ाई एक beam की तो यह 100 है यहां से लेकर यहां तक 100 mm याने के scale पर एक centimeter आया है इसकी मुटाई कितनी होगी 2 mm, आप भी इसमें क्या कर लेंगे, इसको खींस लेंगे, उसके उपर हमने अपर टियर गर्डर बीम लगाया, 3 कितनी, चुकि सामने से देखेंगे तो सिर्फ एक ही दिखाई देखें, लेकिन इसमें 3 लगाई गई है, कितनी बीम, 3 गर्डर बीम उपर लेयर में, उसके उपर हमारी बेस प्लेट है, जिसकी हमें दिखाई दे रही है, चुड़ाई 400 mm दिखाई दे रही है, और मोटाई इसकी 32 mm दिखाई दे रही है, उसके उपर हमारे इंडियन स्टेंडर है, भी बीम कालम 300, जो डेफ्थ है उसकी, एक्चुल में डेफ अब क्या करेंगे अब सभी लाइनों का जितनी हैं उनका प्रोजेक्शन खीश के और इसका हम लोग क्या कर लेंगे प्लान बना लेंगे तो आईए इसका हम लोग प्लान खीश लेते हैं और उससे पहले हम लोग सेक्शनल शारी इन सभी लाईनों का projection खींच लेंगे तो आईए खींच लेते हैं इस प्रक्राइब आई सब्ण का क्या कर लिया अब क्या करेंगे अब यहां से इस में हम लोग इसको खींच देंगे तो आईए इसको draw कर लेते हैं जो हमारा plan है इसको यह इस प्रकार से खिंच देंगे और यहां से जो इसकी चोड़ाई दिया है यह हमारी लंबाई हो गई और यह जो चोड़ाई दिया है वो 100 दिया है तो इसको भी खिंच लेंगे 100 को scale पर change करेंगे यह 10 mm के हमारा बराबर आ जाएगा तो इसको हम लोग खिंच लेंगे sorry 100 mm के बराबर आ जाएगा यानि कि 10 cm के बराबर आ जाएगा तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे इस प्रकार से खिंच लेंगे यह यह इस प्रकार से हमने इसको खिंच लिया यहां से लेके यहां तक 10 cm और यहां से लेके यहां तक कितना है 10 cm है क्योंकि 1000 mm को scale पर change करेंगे तो 100 mm या 10 cm के बराबर आएगा इसके बाद क्या करेंगे इसमें जो base plate है उसको खिच लेंगे जो base plate है यह 600 mm लमबाई दिया है और 400 mm चवडाई दिया है तो यह आपको दिख रहा है base plate ये इसका projection ये यहाँ पे आ रहा है तो ये इसको हम लोग खीच लेंगे तो कैसे खीचेंगे इसका mid point ले लेंगे ये इसका क्या करेंगे mid point ले लेंगे ये हमें mid point दिख रहा है ये 5 और यहाँ से 3 cm उपर जाएंगे और यहाँ से 3 cm नीचे क्या कर लेंगे इसको इसी के प्रोजेक्शन पर खींच लेंगे या फिर मैं आपके लिए सबसे पहले इसका प्रोजेक्शन लाइन ही खींच देता हूं यह जो आपका है बेस प्लेट के लिए यह हमारी प्रोजेक्शन लाइन है इसको खींच देता हूं आपके लिए असान इस प्लेट है इसको इस प्रकार से खींच लेंगे ये यह आपको दीख रह Ε है मैंने खींच लिए आपको कोई परशानी नहीं होगी यहां पर मैंने क्या किया बेस प्लेट का प्रेक्शन खींचा और यहां से ऊपर कितना गए जो मा tense खिंच लिया अब क्या करेंगे अब इसके बाद इसमें ये जो हमारा कालम है इसको लगा देंगे जो हमारा ये कालम है इसको लगा देंगे तो कालम की जो डेफ्थ है जो गहराई है जो 400 mm दिया है 400 mm को स्केल पर चेंज करेंगे तो यह कितना आ जाएगा यह हमारा आ जाएगा चार सेंटीमीटर के बराबर तो यहां से मीड पॉइंट बिल्कुल इसका लेंगे यह हमारा होता है क्या मीड पॉइंट यहां से इसका मीड पॉइंट लेंगे और यहां से इसका मीड पॉइंट लेंगे यानि कि यह total midpoint यहाँ पे आ रहा है हमारा यह कुछे इस परकार से तो यहाँ पर हम लोग क्या कर लेंगे कालम को हिंस लेंगे तो कालम को कैसे खीचेंगे कालम के जो wave की मुटाई है इसका projection आपको दिया है wave की मोटाई का projection आपको दे रखा है तो इसी को हम लोग क्या कर लेंगे यहां से उपर जाएंगे जो हमारी depth है 400 इसको खिंच लेंगे 400 का मतलब 4 cm यानि कि midpoint से 2 cm नीचे और 2 cm उपर आपको दिख रहा है तो मैं इसको क्या कर लोंगा हिंच लोंगा यह इस प्रकार से यह और इसकी जो थिकनेस है इसको भी हम लोग खिंच लेंगे जो wave की थिकनेस है यह कुछ इस प्रकार से उसके बाद इसकी जो flange की चोड़ाई है projection पे खिंचेंगे इसके बिलकुल projection पे यह जो आपको line दिख रही है इसी के projection पे खिंच लेंगे तो इसमें कुछ नहीं करना है आपको बस इसी के projection पे इसको क्या कर लेना है खिंच लेना है तो मैं इसको इस प्रकार से खिंच लोंगा फिर दूसरे side भी सेम ऐसे ही हम इसको खिंच लेंगे यह जहां तक जाएगा वहां तक यहां तक यह आ रहा है तो यहां तक हमको क्या करना है इसको हिंच लेना है यह इस प्रकार से उसके बाद इसके flange की थिकनस दिया है 20 mm यानि कि 2 mm के बराबर आ जाएगा तो इसको हम लोग क्या कर लेंगे इस प्रकार से खींच लेंगे ये हमारा क्या हो जाएगा कालम हो जाएगा दोस्तों आपको बिल्कुल परिशान होने की जूरत नहीं आप सबी लाइनों का प्रोएक्शन खींचेंगे और उसके बाद क्या कर लेंगे इसको बड़ी असानी से आप खींच पाएंगे ये दो एमेम उपर भी फ्लेंज की मुटाई होगी इसको हम लोग क्या कर लेंगे इस प्रकार से खींच लेंगे और इसको क्या कर देना है यहाँ पर मिला देना है इस तरीके से जैसे मैंने इसको मिलाया है वैसे ही आप भी क्या करेंगे इसको मिला लेंगे यहाँ तक आपको किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होई होगी अब क्या करेंगे अब इसमें आप जो इसके उपर गजट प्लेट होती है उसको क्या कर देंगे लगा देंगे जो हमारी उपर गजट प्लेट आपको पता है इसके उपर गजट प्लेट लगती है इसको लगा लेंगे और ठीक इसके उपर एक फ्लेंज एंगल लगता है जो 12 mm थिकनेस दिया है तो लगबग इसको क्या कर लेंगे एक mm हम लोग मान के और इसको क्या कर लेंगे इस प्रकार से खिंस लेंगे तो किसी प्रकार नीचे भी यहीं काम करना है ये मैसे है मैसे ही खिंस लोगा इसको ये कुछत इस प्रकार से एक हमारी क्या है इसमें एक रिवेट आपको लगा के दिखा देता हूं बिल्कुल इसी का प्रिवेट हम इस प्रकार से लगा देंगे इसी प्यकार से चारो तरफ सब में रिवेट लगा लेंगे तो आईए लगा लेते हैं यह इस प्रकार से हमने रिवेट प्रवाइड कर लिया अब इसके बाद क्या करेंगे अब इसके बाद यह जो हमारे यह दिखाई दे रहे थे यह हमारे जो गर्डर बीम है इनको इनके प्रजेक्शन पर क्या कर लेंगे ड्रा कर लेंगे या फिर खींच लेंगे तो आईए खींच लेते हैं इनको यहां तक पुरा हम लोग इनको क्या कर लेंगे खींच लेंगे आईए खींच लेते हैं इनको इस प्रकार से यहां तक हम लोग इसको खीश लेंगे यह कुछ इस प्रकार से और उसमें ये ये हमारी क्या होंगी ये बीम होंगी इस बीम को भी हम लोग ठीकी से प्रकार इसमें खीश लेंगे ये बीम आपको दिख रहा है मैं खीश रहा हूं तो ये दोस्तों अगर वीडियो पसंद आ है तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नए हो तो चैनल को सबस्क्राइब करें तो था बेल आइकन को प्रेस कर दें जिससे आने वले किसी भी नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त होता रहे और अगर किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो कमेंट जरूर करें मैं उसके समाधान की पूरी कोशिस करूँगा ये इस प्रकार से हमने ये जो बीम है इनको बना लिये इसमें ये डॉटेट दिखा देंगे इसके जो ये वेव की थिकने से इसको हम लोग क्या कर देंगे डॉटेट दिखा देंगे तो आईए सब में ऐसे ही डॉटेट दिखा देते हैं ये हमने इस प्रकार से इसको खीच लिया अब क्या करेंगे अब इसमें जो separators हैं ये जो लगे हैं इनको दिखा देंगे तो आए दिखा देते हैं जो pipe separators हैं उनको तो ये सिर्फ यहां इसी portion में जो खाली है इसी में दिखाई देंगे तो इनको इस प्रकार से हम लोग लगा देंगे जो pipe separators हैं ये इस प्रकार से ये पूर्शन में भी करेंगे जितना काम ऊपर की हैं यही काम नीशे भी कर लेंगे तो आईए कर लेते हैं कर लेते हैं यह इस प्रकार से हमने नीचे वाले पॉर्शन में भी वैसे ही बना लिया जो हमारे पूरे गर्डर बीम है इनको इसके बाद क्या करेंगे इसके बाद इस पॉर्शन में जो यह अपर टियर गर्डर की तीन बीमे हैं इन तीन बीम को इसमें हम लोग लगा लेंगे जो base plate के उपर वाले इस portion में दिखाई दे रहें तो इसमें हमें क्या करना है उन 3 beams को दिखा लेंगे उनकी गराई कितनी है 200 mm है 2-200 mm की 3 beam हमारी होंगी उनको क्या कर लेना है दिखा लेना है तो यहां से उपर से 5 mm छोड़ के हम लोग क्या कर लेंगे इनको दिखा लेंगे यहां से 200 mm की एक होगी यह इस प्रकार से हमारी 200 mm की जो beam है इनको हम लोग दिखा लेंगे यह फिर 5 mm का लगभग छोड़ देंगे इसमें gap फिर एक इसमें बीम दिखा लेंगे दूसरी वाली यह इस प्रकार से फिर इसमें 5 mm का gap छोड़ देंगे और फिर यह तीसरी वाली भीम यहां पर दिखा लेंगे यह इस प्रकार से यह हमारी 3 में हो गई है यह पाली यह दूसरी और तीसरी यह 2 cm का अगर adjust नहीं हो पाएगा मेरा नहीं हो पाएगा तो आप क्या करेंगे थोड़ा कम कम का ले लेंगे जो इसकी depth है इसको आप कम दिखा लेंगे इसको और असानी से क्या हो पाएगी बन पाएगी या फिर आप depth को भी बढ़ा सकते हैं यहां से लेकर यहां तक जो यह base plate की लंबाई है इसको आप बढ़ा सकते हैं 700 कर सकते हैं तो आईए इसमें center में जो यह इस प्रकार से wave की thickness है इसको हम लोग दिखा लेते हैं यह इस प्रकार से ठीक इसी प्रकार से इसमें भी wave की thickness को क्या कर लेंगे दिखा लेंगे चो कि यह उपर आती है beam तो यह उपर दिखाई देगी इसके नीचे वाली beam हमें दिखाई नहीं देगी इसलिए इसको हम लोग क्या कर देते हैं खीज देते हैं अभी मैं आपको दिखाऊंगा समझ में आएगा यह हमारा क्या है फ्लेंज की thickness है यह क्या है फ्लेंज की thickness है यह इस प्रकार से हम लोग क्या करते हैं इसको दिखा देते हैं फ्लेंज की thickness को मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी यह जो आपकी beam है यह यह जो आपकी beam है इस beam में यह इसके उपर वाली जब यह beam को देखेंगे तो इसके बीच जो गयप है उसमें से यह वाली भी beam दिखाई देंगे नीचे वाली यह जो नीचे वाली beam है इन तीन या चार जो भी beam है इनके नीचे वाले portion में देखेंगे तो यह दिखाई देंगे तो इनको हम लोग क्या कर लेंगे ही इस लेंगे तो इनको कैसे खीचेंगे आईए मैं बताता हूँ आपको यह क्या करना है यह जो portion इसमें आपको दिखाई दे रहा है इस प्रकार से यह वाला इसी में इनको क्या करना है ही इस प्रकार से इसको दिखा देना है यह ठीक इसी प्रकार से यहाँ भी क्या करेंगे हम लोग इसको खीच लेंगे यह और इसमें यह जो हमारे वेव प्लेट हैं उनकी थिकनस को दिखा देंगे ठीक इसी प्रकार यहाँ भी क्षिच लेंगे कि अरो इसमें जो वेव प्लेट की थिकने से इसको आपका क्या कर देंगे यहाँ दिखा देंगे झाल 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 और यह इस प्रकार से आपका जो पूरा प्लान है यह कंप्लीट हुआ मैं एक बार फिर से आपको प्लान बता देता हूँ सबसे पहले हमने क्या किया सेक्षनल एलिवेशन के सभी लाइनों का प्रोजेक्शन खीश लिया जितने भी आपके गुर्डर बीम है इनका प्रोजेक्शन खीश लिया उसके बाद हमने क्या किया इसमें base plate, mid point से base plate को खींच लिए जो base plate हमारी होती है base plate यहां से यहां से लेके और यहां तक पुरा 600 mm है यानि कि center से 300 नीचे गए और center से 300 उपर गए और इसी को खींच लिए और base plate का जो projection है उसको खींच लिए उसके बाद उसमें हमने ये column को बना लिए column की जो wave की thickness है वो दिया है आपका 10 mm तो 10 mm का wave बना लिया और उसके बाद पूरी जो depth है हमारे column की वो आपकी कितनी थी तो पूरे depth की column जो थी column की जो depth थी वो 400 mm थी तो यहां से लेके यहां तक पुरा 400 mm खींच लिया हमने उसके बाद क्या किया उसके बाद इसने हमने ये flange plate और ये gadget plate लगा दिया हमने ये हमारी क्या है मैं इसको लिख देता हूँ ये हमारी गजट प्लेट है और उसके बाद ये हमारी फ्लेंज प्लीट एंगल है ये हमारा क्या है क्लीट एंगल 100 x 12 का येह दिया है आपका ये है क्लीट एंगल इसको हमने लगा लिया उसके बाद रिवेटिंग कर दी रिवेट से हमने इसको क्या कर दिया रिवेट लगा के कस दिया और इस प्रकार से जो हम लोगों का ये प्लान है इसमें हमने इनका projection खीश किया और इसी पर ये ये wave की thickness को दिखा के और हमने क्या किया जो lower tier beam है इसको लगा लिया और उसमें जो upper tier beam है इनको दिखा दिया ये हमारे pipe separators हैं ये क्या है pipe separators इसमें हमने इनको भी दिखा दिया कि ये pipe separators किस तरह से लगे होते हैं ठीक उसी प्रक प्रकार से जो हमलों का sectional elevation और plan है यह complete हो गया हमारे grillage base का तो आई होप कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like करें चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe करें bell icon को press कर दें जिससे आपको किसी भी आने वादे नए वीडियो का notification प्राप्त होता रहें और किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो comment जरूर करें Thank you